शिप्पुरी जले के पिछोर थाना छेत्र के एक गाउं की रहने वाली 24 वर्षी महिला ने आज अपने दो साल के बीटे के साथ SP आफिस पहुँच कर पती और सोतन पर उसे प्रतारित करने और डेटिंग एप के माद्यम से लोगों को ब्लेक मिल कर सेक्स टॉर्शन का धंदा चलाने का संसनी खेस आरूप लगाया है पुलिस ने इस मामले में महिला काविदा लेकर जाच के बाद उचित कारवाई का भरोसा दलाया है मेडिया से बात करते हैं महिला ने बताया कि उसकी शादी 6 साल पहले पिछोर थाना छेतर के कुंडल पुर गाउं में हुई थी शादी से उसे दो साल का एक बेटा भी है शादी के कुछ साल बाद पती और ससराल पक्ष के लोग दहेच की मांग को लेकर पिरतारिस करने लगे महिला ने बताया कि पती उससे दूसरे मर्दों से फोन पर अशलील बाते करने के लिए कहता था जिसका उसने वरोध किया तो पती ने मार पीट कर उसे घर से बहार निकाल दिया और उसके अशलील फोटो और फोन नमबर शोशल मीडिया पर डाल कर उसे बदनाम किया जिसकी रिपोर्ट उसने पिछोड थाने में दर्च कराए जिसपर पुलिस ने पती और ससराल पक्ष के लोगों पर मामला दर्च कर लिया है केस नेयाले में चल रहा है वहीं पिछले तीन महीने से पती दूसरी महिला के साथ पती पतनी की तरह करेरा में रह रहा है महीला ने बताय कि पती और सौतन उसे हाथ पे तोड़ने और जान से मानने की धंकी देते हैं महीला ने पती और सौतन पर आरोप लकाति हुँ बताया कि दोनों डेटिंग एप, गागा के माध्यम से अश्लील बाते कर उन्हें अपने जाल में फसांते थे और फिर अश्लील वीडियो क्लिप बना कर ब्लेक मिल करने का धंदा करते हैं पुलिस ने महिला के आरोपो के बाद पूरे मामली की जाँच के बाद कारवाई की बात कही है यह सोशल मेडिया पर गलत सीजें करते हैं किस करें कि लेखमें करते हैं कि दूपसे कर रहे हैं यह दूपसा लोग हैं से अब आपके पती भी उस महलाई साथ ऐसे ही कर रहा है जो गागा एक के मदद से लोगों कर रहे हैं अचा तो आपके पती ने है उस महिलाना कभी आपसे भी कहा कि इस नहीं का कि सामिल हो जाए है ऐसा कुछ का था? बोलिह फैसे बत्स कर लो खीओ किसे तरे बातव कर लो पात कर लो कैसे करना है आप से भी कहा था कि आप इस पूरे सेक्स्टोर्शन के बैपार में उनके साथ हो ले इस तरह का उफर आप इसलिए आप पती से अलग हो गई है एक साल से जी सर मुझे मारा था इसलिए मम्मी सब लोग लेने गए ते मुझे तो हो आपको लगता है अगर अपनी मां के साथ न बैपार में आपको भी धकिल लेती है जी सर हाँ धकिल लेती है अब आप क्या चाहती है सर में इसका नया चाहती हूं